समय ही आपको किसी का मित्र बना देता है और समय ही आपको किसी का शत्रू बना देता है यही कारण है कि आज देखिए कह रहे हैं कि राम जी आपको प्रियम हैं आप राम जी को प्रियम हैं लेकिन वो तब तक प्रियम हैं जब तक कि वो राजा नहीं बने जैसे ही उनका समय बघलाना जैसे उनका समय फिरेगा आप भी उनकी नज़रों से फिर जाएंगी दिन बदलते हैं तो लहजे भी बदल जाते हैं कह रही है मंत्रा कि आप आपसा मत सोजी कि राम जी आपको सदयाव प्रेम करेंगे कहा जैसे सूर्य भी तो कमल को कितना प्रेम करते हैं सूर्य से ज़्यादा कमल को कौन प्रेम करता होगा बताए सूर्य जैसे ही निकलते हैं कमल खेल जाता है और सूर्य के जाते ही सूर्य भगवान के जाते ही कमल बंद हो जाता इतना प्रेम, खिल खिला के देखने लगता है दिन वर कमल को, असूर्य भगवान उसको पोशन करते हैं, कमल को पोश करते हैं, लेकिन गब तक, जब तक नीचे जल भरा है कमल के, कहने कार्थ है, जब तक हमारे आपके पास जल रूपी, अब उस जल को चाहे मान लीजिये धन उस जल को मान लीजिये गोण, उस जल को मान लीजिये प्रतिष्ठा, उस जल को मान लीजिये पद, जब तक हमारे पावर, जब तक वो जल रूपी, पद, प्रतिष्ठा, पावर, पैसा हमारे पास है न, तब तक सूरी रूपी है जितने रिष्टे नाते हैं, यह सब हमको प्रेम कर रहे हैं आप आपके क्या कहने आप तो मेरे वड़े भाई हैं आप तो मेरे चोटे बंदुट तब तक बात चल रही है और जैसे ही जल चला जाता है ना मातों बंधों धान दीजे वही वही सूर्य कमल को सुखा के राख कर देते हैं मंत्रा यही कह रही है भानु कमल कुल पोश्य निहारा और बिनु जल छारी करई सोई छारा बिनु जल जारी करई सोई छारा बिना जल के जला देते हैं उसी प्रकार जरी तुम्हारी चहसवती उखारी वैसे जो आपकी सोतन है वादकी आपको जर सो खाल कर फेक देना चाहती है आपका नामों निशान यहाँ से मिटा देना चाहती है आपकी जो सोतन है और मैं मैं रूंधाओं करी उपाव बरवारी रूंधना रूंधना भी गावों का शब्द्यावद का ही शब्द्य माधाओं बंधो माने हम लोग जब पेड़ के पौधे के आसपास मिट्टी से बना देते हैं घेरा ताकि वो उसको कुछ हो ना पाए उसक मट्राहने का क्या बात है मंत्रा मंत्रा एक बात बताओं मुझे को भी कई दिनों से ऐसा ही लग यहाथ जैसा आपकर कर और प्रियलागी कुचाली और अजे omega इंमिг माने भगोंड त्यक्यृम को हमसमदी रहेए रहा आच्छे को बुरा और बुरे को अच्छा समझने गविशां सुदर काण्ड में भागवान शिराम से यही बात कह रहा था माताओं बंधों कि सुमति कुमति सबके उर रहाई नाथ निगा नाथ पुरान निगम असकाई जहां सुमति तह संपतिनाना और जहां कुमति तह भिपति निदाना और थव उरकुमति बसी विपरीता इसलिए हित अनहित जाना हूं रिपुपरीता इसलिए आग हित को अनहित समझ रहे हैं और शत्रु को मित्र समझ रहे हैं काल राती निश्चर कुल के री तेही शीता पर प्रीती घनेरी एंहें अँश्चर कुल के लि ए उनसे प्रेम करने में लगते हैं इसा मत करिए समक जाईये तो कहने गार्थ है जब जो आपका भूरा हो और उसे आप अपना प्रेमी समझने लग जाए ना समझ जाएगा मामला गरबर होने लग यहीं होड़ा है माता के कई साथ फिरा करम प्रिय लागी कुचाली और बकही सराहई मानू मराली बोले सुनू मंथरा बात फुरी तोरी और दही नियाँख नित फर कई मोरी यह क्या है मैंने कल भी कहा था कि माताओं के बाम अंग भरकंण लगेशु होता है और दाहिने अंग भड़गना अशुव होता है लेकिन क्या भड़गते होंगे माता कही कही के नहीं यह है वहम माताओं बंधुओं वहम में भी बहुत ताकत होती है जैसे विश्वास में ताकत होती है वैसे ही शंका में भी बहुत ताकत होती है जान दीजेगा शंका में कम ताकत नहीं होती है आपके मन में कोई वहम डाल दे कि आपके घर में प्रेथात्मा है भगवान न करें और आपको बता दू कि कहना तो नहीं चाहिए लेकिन सत्र प्रतिशत दुकाने इसी की चल रही है 10-70 प्रतिशत कि आपके घर में भूत है आपके घर में प्रेतात्मा है आपके घर में इता है क्या होता है मालूम है बातां बंधो यदि बिल्ली भी बर्तन गिरा के भाग जाईगी न किचन से तो आपको लुग का दो कोई था ही नहीं benefit कोई भी प्रतन मैं चाख भरा है het अगर कोई आपके मन में वहम दालने कोशिश करे तो दिमाग खोला रखिए माता कई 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 के मन में भी वहम पैदा हो रहा है आओ हरी कहरी सही कह रही हो मंत्रा तुब मैं भी सोचू ये दाहिनी आख मेरी क्यों बढ़करी है कई दिनों से मंत्रा ने बैठा दिया दिमाग में तो रखना स्क्री हो गई बोली सुनू मंत्रा बात फुरी तोरी दहीनी आख नित फर कई मोरी दिन प्रती देखाऊं और रात को सपने कहाऊं न तो ही सोच बस मोह बस अपने मैं सोचती हूं कि मैं तुमसे इसले नहीं कहती वैसे मुझे सपने भी बहुत बुरे-बुरे आ रहे हैं कुछ दिनों से मंत्रा पहले क्यों नहीं बताया कहां मैं इसले नहीं बताती हुआ न तुम हसोगी तुम सोचोगी कि यह कैसी बात में माता कर रहे हैं लेकिन मैं सच के रहे हूँ मेरे स Eh Reju मेरे स कुछ जीवन में किसी का कुछ बिगार नी मंतर है कि कई वैसे तो माता के कई के कै क्या गलती बिचारी वैसे इक बात और बता दो माता के कही को गोश्वामे सिदाज जी महाराज तैने सो तूलसीदाज जी महराज ने तो नहीं बख्ष जया है, वे और संतो ने उनको यहां तक कि भगवान श्रीराम ने भी मता के कंई लिए कहा है कि मता आक जेसी मता तो कौन होगा, भाई लेकिन भागवान श्री राम ने भारत द्वात जी ने संतों महात्माओं ने और रामदारी सिंग धिनकर जी ने भी उनके विशय में बहुत सुंदर मैथली शरणगुप्त जी ने मैथली शरणगुप्त जी ने साकेत महाकाव में भी माता केकई के बारे में बहुत अच्छा लिखा पागल सी प्रभु के साथ सभाचिल्लाई है धन जन वो एक भरतलाल की माई तो कहने कार थे हैं माताओं बंदुओं माता केकई की कोई गलती नहीं है ये तो विधाता और करम की गलती है लेकिल ध्यान दीजेगा हर सच्चे व्यक्ति के मन में यही दुख होता है हर सच्चा व्यक्ति जब उसके साथ बुरा होता है न तो वो यहीं कहता है जैसा माता केकई कह रहे हैं हम लोग कहते हैं जब आ तो मेरे साथ ऐसा बुरा क्यों हो रहा है मैंने तो सबका भलाही किया है मैं इस किस बात का कश्ध भोगरी हूँ हम लोग बात करते हैं या सही तो माता के काही भी यह कह रहे हैं कि अरे मंत्रा मैंने तो इस जीवन में अपने चलते tá अपनी सोच समझ में मैंने कभी किसी का बुरा ने किया, किसी का अनित ने किया, मेरे साथ ऐसा बुरा क्यों उड़ा मैंने समध पा रही, अपने चलत नावाज लगी, अनभल का हुक कीन, अरे कही अग एक कही बारो मोही, दैव दुसह तुख दीन, अइसा क्यों हुआ, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है मंत्रा, मैं ऐसा क्या करूँ, मंत्रा ने कहा ऐसा है, माता आप चिंता मत करिये, ये सब कौशल्या जी का किया हुआ है, कौशल्या माता ने आपकी सीधाई का फायदा उठाया, और कौशल्या माता ने आपकी सीधाई का फायदा उठा के जानते हैं क्या किया है उन्होंने ही भारत जी को भीज़वाया है और मौका देख करके आपका बुरा करना चाहती है तो उन्होंने कहा कि अरे लेकिन वो तो मुझसे बड़ा अच्छी बाते करती है मंतरा वो तो मुझसे बड़ा प्रेम करती है ऐसा तो समझी नहीं आता कभी तुम कह रही हो कि वो मेरे इतना बुरा चाहती है मेरे लिए इतना शलेंतर चनी है लेकिन वो तो मुझसे बड़ा प्रेम करती है तो कहती है अरे यही तो उनकी चालाकी है वो आपको लगता है कि वो प्रेम करती है लेकिन साल तुम्हारे कोसि नहीं माई कपट चतुर नहीं हो ही जनाई इतनी कपटी हैं, इतनी चतुर हैं लेकिन किसी को पता नहीं पढ़ने देती हो कि उनके बन में क्या चल रहा है सामने बड़ी मीठी मीठी बात करती हैं उन्होंने क्या किया जानते हैं वो पठोए भारत भूपननियोरे राम मातुमत जानब राउरे यह कुल उचित राम कहुटी का सबही सुहाई मोही सुठनी का माता देखिए मन्थरा ने बात पलट दी माताओं पंधू मैं आपको बड़ी बात बताओं बहुत वह मज़िदार बात भी है लेकिन यह मानवी प्रवत्ती भी है बिल्कुल सही बात है हर एक बात है यह माता केकई और मन्थरा का जो संवाद है न यह पूरा संवाद बताता ह माताओं के अंदर के एक विकार को जिसे कहते हैं सौतिया डाह जलन काम क्रोध लोभ मोह मद तो जो मतसर होता है मतसर बताता है यह पूरा प्रसंग और एक बात आपको बता दूए मतसर ऐसा विकार है मतसर ऐसा विकार है जो मताओं में कूट कूट के पाया जाता है जलन वाला विकार जो है जलन भाई भाई या लोग बैठे महराज जी हमारे सब बैठे अब मान लीजे कि हमारे कैमरा मैन सहाब जो है वो और जो माईक मास्टर सहाब है वो माईक मास्टर सहाब ने कल कौन सी शर्ट पहनी थी अगर मैं कैमरा मैन सहाब से पूछू तो camera man sahab को नहीं मालूम होगा कौन से color की पहनी थी white पहनी थी की black पहनी थी ग्रीन पहनी थी की blue पहनी थी नहीं याद होगा लेकिन माताओं के अंदर उनको इतना ध्यान रहता है कि किसी शादी ब्याह में किसी अउसर पर जाएंगी तो खुद जो पहना है तो पहना ही है लेकिन इतना जरूर ध्यान रखेंगी कि मेरी पढ़ोसन ने किस रंकी शाड़ी पहनी थी कौन सा उनका fall था कैसा उनने jewelry पहनी थी अच्छी पहनी थी कहीं मुझसे ज़्यादा तो नहीं चमक रही थी पूरी वही तो नहीं चा गई थी अव महें कहीं दब गई थी माने इतना विचार रहता है उनके मन में भाई लोगों में ये मत्सर वाला विकार कम रहता है माताओं में थोड़ा सा ज़्यादा रहता है तो प्रयाश यह किया जाए कि मत्सर वाला विकार पर थोड़ा सा कंट्रोल करने की आवश्यक्ता है ध्यान दीजे यही मत्सर वाले विकार का लाब उठा रही है मंत्रा अब वो जान गई है कि राम जी के राज जविशेक से तो माता के कई बड़ी मगन है उनको कोई लेना द वो राम जी की माता का मत जानते हैं राम जी की माता के साथ है तो क्या किया उन्होंने बोले मैं कहां कह रही हूं राम जी के राज जविशेक से मुझे कोई दुख है अरे मैं रोही नहीं रही थी इस बात के लिए राम जी के राज जविशेक से तो मुझे बड़ी आगली अगली बात समझ के बार-बार मुझे चिंता हो रहे हैं आगे क्या होगा वो समझ के क्या होगा तो क्या होगा बताओ जला अरे नहीं कुछ नहीं मैंने सुना है मैंने सुना है कि वो फलाने देश में एक सौतन थी दो और वो एक सौतन ने दूसरी सौतन से कहा कि पानी भरने जाओ और पीछे से अपने सेवक लगा दिये और जाते ही कुए में जैसी वो जुकी पानी भरने के लिए तो धक्का दे दिया क्या ऐसा किया भूले हाँ हाँ और मैंने एक और भी सुना है मैंने सुना है कि एक सौतन ने ऐसा किया था कि उन्होंने भोजन में जहर मिलवा दिया अपनी सौतन के और रसोईयों के हाथों भोजन करवा दिया क्यों नहीं हो सकता, वो दोनों राजमाता थी, जब राजमाता हो जाते हैं न जो तो सेवक उनके कहने पे चलते हैं, फिर आपके कहने थोड़ी चलेंगे वो, अरे भाई, जो CM होगा, विधायक तो सब होते हैं, लेकिन विधायकों के बीच में ही एक मुख्यमंत्री बनता है सांसद तो सब होते हैं सांसदों के बीज में ही एक प्रधान मंतरी बनता है लेकिन आप बताईए सांसद और प्रधान मंतरी में जमीन आस्मान का फर्क होता ही कि नहीं विधायक और मुख्य मंतरी में जमीन आस्मान का फर्क होता ही कि नहीं उसी प्रकार माता होना और राज माता होना इसमें जमीन आस्मान का फड़क है वो राम जी की माता है और राम जी राजा बनेंगे आपको समझनी आती है बात जिस सेवा को जो कहने कह देंगी वो आपको जहर भी देदेगा वो आपको धका भी देदेगा रात भेल देदेगा कहा ऐसा हो सकता है क्या कहा ऐसा हुआ है आपके साथ भी हो सकता है तो रची पची कोटिक कुटिल पन कीन है सी कपट प्रभोध और कहसी कथा सत्सावतिके जह कस रेखान Hai भीधिपादव पीरोध ह talkin' कि जेपझा की कहानी सुलाई मंतर कौन पर को क्या मंतरा तरह लिए के निया तक यह साथ हो सकता है किया मेरे साथ हो जाएगा ओर खाफ क्यों नहीं होगा का मुझे भी जहर दे सकते हैं हां क्योंनी दे सकte मुझे भी धक्का दे सकते हैं मंत्रा ने कौ democr at this अपने ही तो और अने को जांवर मुस मर ने थे हैं कॉन उनका भला है कॉन बुरा है और आपको समझ मारे यह बात इतने सारी जब तो आपके साथ क्यों नहीं होगा आपको यह लग है क्या आप भी हुनी में से है हाथ से आपके हाँ पर भी हो सकता है जब इतने लोगों कहा हुआ तो आच्छा माता के कई से कहती है मंत्रा माता कद्रू बनिता ही दीन दुख और तुम्हें को सिला देव भरत बंदिग्रह से हैं और लखन राम के जैसे कद्रू माता ने बनिता माता को दुख दिया था न कथा आप जानते हैं कश्य पुनि की दोनों पत्निया माता कद्रू और माता बनिता माता कद्रू ने माता बनिता से यह कहा कि यह गोड़े किस कलर के हैं सूर्य भगवान के तो माता बनिता ने कहा कि सफेद तो माता नेने काले हैं तो चलिए देख लेंगे चलके दिखाने की बारी आई तो अपने ही बच्चों को जाके सूरे के घोड़ों में लपेड दिया तो लपेड दिया तो माता बनिता हार गई शर्त छल किसे हारी तो कहां कि अब आशा है कि जीवन वह आपको मेरी नौकरी करनी यही आपका अब इलाजहर कोई पाए नहीं वहीं कह रहे हैं भारत बंदिग्रह से हैं लखन राम के नेव जोसुत सहीत क्या बात हैं कह रहे हैं रेख किचाई कहूं बल भाखी कि भामीनी भायव दूद कई माखी जैसे दूद में से मक्षी को निकाल के फेक दिया जाता है उसी प्रगार दूद में मक्षी की तरह आप हो गई है तो माता के कहीने काई बात बताओ तो क्या मुझे भी फेक देंगे घर से बाहर निकाल देंगे धक्के मार के जैसे मक्षी को निकालके फेक दिया जाता है कि आपको नहीं फेकेंगे, मक्खी निकालके नहीं फेकेंगे आपको मक्खी की तरह, तो फिर अरे कहा भई इतना बड़ा राजमहल है, इतना बड़ा राजमहल है, जाडू पूछा, बर्तन, बात्रूम की सफाई, ये सब चीजें आप अगर सीख लें, तो आपका रहना हो सकता है, ऐसे नहीं फेकेंगे, तबता कभी समय है, जाडू पूछा लगाना कुछ सीख लिजी आप, कुछ अपना काम सुवए से साम तक अगर आप काम करती रहेंगे, तो काम वाले तो सबको चाहिए, उनको कौन फेकेगा माता, आप फिर रह सकती हाँ प बनिता ही दीन दुख और तुमही कोशिला देब, भरत बंदिग्रह से हैं लखन राम के नेब, माताओं बंदों इतना सुनना था ना, तो एक बात आपको बताओं, जो बहुत सुकुमार होते हैं, या बहुत जो सुकुमारी होती हैं, वो सबसे पहले इनी बातों से डरती ह या डरते हैं, क्या? अब माता कही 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 राज की बेटी थी, तो कही कही राज की बेटी थी, तो मैं फिर वही बात कहूँगा, बात तो वही है, लेकिन थोड़ा सा उसमें अंतर है, जैसे वैसे आपनों के लिए नहीं कहूँगा यह बात, यहां के शिविर के लिए, क्यो उनके आदेशबर, उनकी क्रपा से, उनकी भक्ती में, यहीं पर जमीन में विजागर गया अपना, असल लेटे हुए थे, यह तपस्या आप लोग की मैंने देखी, लेकिन और लोग जिस प्रकार से होते हैं न, जब कह दिया जाता है जो मैंने कहा था कि महराजी, आने से पहल मैं घवरा जाता हूं, या घवरा जाती हूं, मेरे से नहीं चला जाता, मैं पैदल ही चला पड़ेगा, यह सब बाते होती न, तो वो उससे डरने लगते हैं लोग, आदे लोग कुम में, अगर किसी को चाहिए होता है न, अगर बड़ी अंदर की बात आ रहो, हमारे शिवर आउमत अभी बिल्कुल इतने परिशान हो जाओगा कि बिल्कुल हालत खराब हो जाएगी, तो वजारे रुख जाते हो, डर के मारे कि सचमुछ खराब हो जाएगी हालत, तो वससे बात सही भी कहते हैं, उसी प्रकार से जो सुकुमार होता है, उसे कष्ट के बारे में सोच करके कष्ट होने लगता है, यही हुआ, माता के कई निका क्या, क्या मुझे जारू करना पड़ेगा, क्या मुझे बरतन मांजने पड़ेंगे, अरे मैंने कभी मन परा नहीं मांजे, मुझे बरतन मांजना निया था, मुझे जारू करना निया था, मैं क्या करूंगी, इतना सुनना था कि माता के कई तो बेहोस होने लगी इतने में पसीना टपकरा है कई कई सुता सुनत कटुबानी और सहमी सहमी गया उक्मुख सहम कही कही ना सकई कचु सहमी सुखानी तन पसेव पसीना पसीना टपकरा है पूरा और कदली जी मिकापी जैसे केले का पता कापता है न माता केकई को आ गई मिर्गी और मिर्गी में वो यू कर रही है तो मन्तरा ने तुरंत अपनी जीव को कुबरीद दसन जीव तब चांपी बाताओं का एक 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 जेश्चर है अंग्रे जी में शब्द है माताइं कि करते जब ज़्यादा कलती हुआ धी है यह कईसे हो गया मंतरा डर गई उसने जीव को दबाया मंतरा को लगा कि अरे मैंने कहीं जादा तो नहीं ड़रा दिया कहीं इनको हार्ट टेक ना जाए पता लगा ये वी इनका राम नाम सत्य हो जाए और हमारा सारा प्लान पेल हो जाए यही चली गई तो कौन करेगा आगे शारा यह लीला रर नहीं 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 कुछ नहीं होगा मैं तो हूं माता मैं तो हूं तो कही कही कोटिक कपट कहानी और धीरच धरहु प्रभो घर जा करके अपने नई हर में रह लोंगी मैं चली मैं सूटके स्पैक कर रही हूं और भाई अब जहां मेरा सम्मान नहीं जहां आगे जाकि मुझे बरतनी मांद में पड़ेंगे इस अच्छा है कि मैं अभी जय जय शीताराम करके निकल लूँ अपने घर में चली जाओंगी वहां मैं समान रहे लूँगी नई हर जनम भरब भर जाई लेकिन जीयत न करब सवती से वकाई देखे जो वहन थी वहन समान मा समान माता कोशलिया अब वो सौध हो गई और सौध ही नहीं हो गई है मंत्रा कहती है माता अरी बस धैव जियावई चाही मरन नीक तेही जीवन चाही शत्रू के बस में जीने से तो अच्छा है कि मृत्वी हो जाए माने वही माता कोशलिया शत्रू भी हो गई है माता केकई के ये बुद्धी फिर गई है माता केकई ने की मंत्रा ने बुद्धी फेर दी है लेकिन इस प्रकार से माता आपके लिए शडंत्रचा है वो जाए यहां से हम बैठे हैं हमारे होते हुए ऐसा होने दूंगी माता मैं आप बिल्कुल निश्चंत रहिए कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा तो कहा कैसे कुछ नहीं होगा मंत्रा कैसे कुछ नहीं होगा मंत्रा देखिए बड़े हर्ष की बात है माताओं बंधुओं प्रगट भुना जिसे कहते हैं भाय प्रगट क्रपाला परमश्रद्धे अनंत समलंकित जानकी घाट रसिक पीठा दिश्वर राम जन्म भूमी न्यास के अध्यक्ष आए आए समझी धर से देखिए महराज श्री का इसमें है उनका आशिर्वाद आप लोगों का ये सवभाग है माताओं बंधुओं सत संगति संसृति करवंता तो संतों का इतना इतना दिब्य दर्शन हो रहा है मैं बहुत आशिर्वाद बड़ी क्रपा है महराज जी की वो पधारे और साथ में इतने सब संतों का आशिर्वाद देने के लिए हम लोगों को बधारे तो कहा रही लेकिन आप तो कह रहे ही थी कि वो राम राजा बनेगा कहा चिंता मत करिये जब से मुझे पता पड़ा था ना कि इस प्रकार का कुछ शड़यन त्रचा जा रहा है जब ते कुमत सुनाव मैं भामीनी तो भूंक न बासर नींद न जामीनी ना दिन में भोजन कर पा रहे हूं ना रात में सो पा रहे हूं ना भोजन कर पा रहे हूं मंतरा ने कहा माता तब से मैं एक ही काम कर रही हूँ कहा क्या जो हम सब जब चिंता होती है तो करते हैं एक बात बताओं आपको हम लोगों के पास जब हम लोग चिंतित होते हैं तो आप में से कितने लोग हैं जो चिंता में लोगों से मिलते हैं हैं कि टेंशन में किसी से मिलने का मन नहीं करता हैं किसी को छोड़के महाराज को मिलते हम जचिंता होती है लग में उन्हें पाधंजाते के महाराज को म delivery दिखा रहा है क्या करें बताईए जनम पत्रिगा दिखा रहा है मंत्रा ने भी कहा मैं भी गई कई जगए और जा करके मैंने देखा पूँछे ओगोनिन रेखतिन खाची कि भरत भुवालो हो वो यह साची मैं पक्का कह रही हूं माता माता भरत जी ही राजा बनेंगे बिश्वास करिये मेरी बात का तो माता ने कहा लेकिन कैसे बनेंगे कैसे बनेंगे मंत्रा मंत्रा ने कहा देखिए मेरे पास एक उपाय है यदि आप कहें तो वो कर लिया जाए लेकिन आप कहें तो अगर गुस्सा ना हो तो आप मेरी बात पर गुस्सा हो जाती है आप मुझे फिर अनर्ग लाम देने लगती हैं अच्छा अरे नहीं नहीं पका बोलो बोलो बोली भामी निकाहूं भामी निकाहूं तो कहाऊं उपाओ कि है तुमरी से वावबसराओ माता ने कहा कर रहूं मन्थरा तुम कह दो तो मैं अभी जाकर के कुए से कूच जाओं देखिए फिर आकरम प्रियलागी को चाली मन्थरा आप कहिए तो जाकर के मैं अभी कूए से कूच जाओं आप कहिए तो जाकर के अभी अपने पतिदेवों को और पुत्र को त्याग माताओं बंधु एक बाद सदव्याद रखेगा यह तीर्थ राज प्रयाग है आप लोग जहां पर कल्पवास कर रहे हैं जैसे यह घटना श्री अयोध्या धाम की है जहां भगवान शिराम ने जन्म दिया है भगवान शिराम आवध प्रभाव जान तब प्रानी जब भक्त शिरोमनी भरतलाई जी महराज ने तीर्थ राज प्रयाग में भरतलाज जी महराज के सामने एक बहुत महत्वपून बात कही थी कि एही थल जो किछु कहब बनाई एही ते अधिक न अग अधुमाई यदि तीर्थ में आपने कोई जूटी मूटी बात कही न कोई जिहान दीजेगा वो तीर्थ में सच भी हो जाता है कई बार